Jai Shree Ram Traders Bhaiyo, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज के दिन मार्केट में किस तरह से काम किया गया, आइए मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो आज के दिन मैं Overtrading कर लिया, मैं आज ग्रीन में क्लोज कर पाया, जिसका रीज़न काफ़ी सिंपल है, वह है risk reward ratio. Risk reward ratio की वजह से आज मैं ग्रीन में क्लोज कर पाया। देखिए, मैं प्रत्येक वीडियो में कहता हूँ कि आप भी सक्सेसफुल ट्रेडर हैं और नहीं हैं तो आप बन जाएंगे, बस आपको इन तीन बातों को फॉलो करना है। पहला जो बात है वह है आपका रूल। आप जो भी रूल बनाए हैं, नियम बनाए हैं, आपको उसको हमेशा फॉलो करना है, तो आप सफल ट्रेडर बन पाएंगे। दूसरा जो है, आपको रिस्क रिवार्ड पे काफ़ी ध्यान देना है। आपका जो आर आर रेशियो होता है, इसको आपको जितना बेहतर आप बना सकते हैं, बेटर बना सकते हैं, आपको इस पे प्रयास करना है। और तीसरा होता है डिसिप्लिन। जब आप इन तीनों पे महारथी हासिल कर लेंगे तो आपको सक्सेसफुल ट्रेडर होने से कोई नहीं रोक सकता है। इसके साथ साथ आपको एक होता है सेगमेंट को डीएक्टिवेट कर देना। आपको करना क्या है, आपका जब ट्रेड कंप्लीट हो जाता है तो आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन जो सेगमेंट होता है उसको डीएक्टिवेट कर देना है। अगर ये हैबिट आप कंटिन्यू प्रोसेस फॉलो करने लगते हैं, आप शामिल कर लेते हैं, तो आप सफल ट्रेडर ज़रूर बन पाएंगे और बनेंगे ही बनेंगे, क्योंकि ये हैबिट जो है काफ़ी कोई बहुत लोग इसे नहीं फॉलो करते हैं। जो लोग फॉलो नहीं करते हैं वे लॉस मेकर ट्रेडर बने हुए हैं। आप इसे फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिएगा, आप धीरे-धीरे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। तो चलिए वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं बैंक निफ्टी में यहाँ पर देख सकते हैं कि गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिला। क्या मिला? गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिला। उतना अधिक गैप डाउन नहीं था, तो इसे हम फ्लैट ओपनिंग ही समझेंगे। क्या ओपनिंग समझेंगे? फ्लैट ओपनिंग समझेंगे। और एक और समझिए, पिछले डे का जो यदि आप चार्ट समझेंगे तो पिछले डे पर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर स्टॉप लॉस पड़ा हुआ है, यहाँ पर स्टॉप लॉस पड़ा हुआ है। तो आपको यह ध्यान देना है कि मार्केट को अगर अप साइड डायरेक्शन में जाना होगा तो डायरेक्ट जो है अप साइड डायरेक्शन में जा सकता है, लेकिन उसके लिए चाहिए कि कम पैसा लगाना पड़े। तो मैं यहाँ पर पॉइंट को कैलकुलेट किया तो यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट यहाँ पर ओपनिंग दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये जो पॉइंट है साढ़े चार सौ, यहाँ पर पॉइंट अप जाएगा तब इसका स्टॉप लॉस हिट होगा, या फिर इसको और ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर फाइनली देख सकते हैं यानी कि सात सौ पॉइंट यहाँ पर जाएगा तो अब स्टॉप लॉस इनका हिट होगा, अप साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल जाएगा। तो मैं सिंपल सा एफ आई बी रिट्रेसमेंट को ड्रॉ किया, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, और जीरो पॉइंट जो फाइव का लेवल होता है मार्केट जो है वहाँ तक जा सकता है, यानी कि इनका जो प्रॉफिट है उनका प्रॉफिट कम कर सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्टली जो है यहाँ पर अप साइड का मोमेंटम मिला फर्स्ट कैंडल है, और यहाँ पर जो भी यहाँ पर पुट लिए हैं उनको डर लगा और यहाँ से वो एग्जिट कर गया, तो इसी की वजह से ये फॉल हुआ है। और उसके बाद से यहाँ पर एक रेंज में देखने के लिए मिला, तो मैं इसको चैनल के माध्यम से यहाँ पर ड्रॉ कर दिया और इसका ब्रेकडाउन मिला तो मैं यहाँ पर ट्रेड लिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं, और अगर ट्रेड दोबारा भी लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं कॉल साइड का, यहाँ पे ऑफ साइड का एक ट्रेड ले सकते हैं। तो मैं अपना सेगमेंट डीएक्टिवेट कर दिया हूँ, अब चाहकर भी मैं ट्रेड नहीं ले सकता हूँ। तो फाइनली जो है ट्रेड जो प्रॉफिट जो बन पाया वह Nifty 50 में बना, Nifty 50 में बना, इसलिए बना क्योंकि Nifty 50 का आज एक्सपायरी है। तो आपको भी पता है कि एक्सपायरी के दिन जो है प्रीमियम काफ़ी सस्ते होते हैं, क्योंकि आज इसको एक्सपायर हो ही जाना है। तो इसमें काम किया गया और इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट को बुक किया गया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिंपल से यहाँ पर मैं ज़ीरोधा यूज करता हूँ, तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। ये चार्ट लोड, लोड ले रहा है। सिंपली मैं पोजीशन वाले ऑप्शन पे आता हूँ और यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं ट्रेड लिया हूँ। तो इसमें आप देख सकते हैं फाइनली जो है आपको यहाँ पर बेनिफिट जो है क्या पीएनएल है आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं।